आज के टेक्निकल दौर की हम बात करें तो यह कहना गलत नहीं होगा कि मोबाइल और इंटरनेट के दुनिया के बिना हम सब की ज़िंदगी अधूरी है। लेकिन मोबाइल और इंटरनेट का एक ऐसी हैबिट, एक ऐसी आदत जो अपनी माँ का ही जान ले लिया। 16 साल का एक नाबालिग युवक अपनी माँ को सिर्फ इसलिए गोली मार दिया कि माँ गेम खेलने से मोबाइल में मना कर रही थी। नमस्कार, मैं Vishnu Prabhakar हूँ, ये Gorakhpur एक्सप्रेस न्यूज़ है। बता दूं, उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनऊ के पंचम खेड़ा इलाके के यमुना नगर कॉलोनी में एक परिवार रहता था। अब इस पूरी कहानी को, इस पूरी खबर को सिलसिलेवार तरीके से जानते हैं और इस खबर को आप सबको भी सुनना और जानना जरूरी चाहिए, क्योंकि अगर आप एक गार्जियन हैं, एक पेरेंट्स हैं, एक बच्चे के पिता हैं या फिर एक बेटी के पिता हैं, तो इस खबर को ज़रूर जानिए, क्योंकि ये घटना कहीं ना कहीं हम सबको जो है, हमारे समाज को एक रिमाइंड भी कर रहा है और ये कहीं ना कहीं हमारे समाज के लिए एक शर्मसार भी है। एक परिवार जिसमें एक बेटा जिसकी उम्र 16 साल और बेटी 10 साल की, बाप पश्चिम बंगाल में देश की सेवा में कार्यरत आर्मी में जवान है। माँ डांटती थी बेटे को इसलिए कि बेटा मोबाइल में गेम खेलता था और माँ जब भी डांटती थी तो बेटा चिड़चिड़ा हो जाता था और ऐसे ही चल रहा था कारवां। माँ समझाती थी, बेटा फिर अगले दिन वही गलती करता था। फिर कुछ दिन पूर्व में उनके घर से दस हज़ार रुपये की चोरी हो जाती है और माँ बेटे से पूछती है, इल्ज़ाम लगाती है कि क्या यह पैसा तुमने चुराया है। तो एक तो मोबाइल गेम खेलने वाला चिड़चिड़ापन और दूसरी जब माँ इल्ज़ाम लगाई क्या यह पैसा तुमने चोरी किया, तो बेटा और चिड़चिड़ा हो जाता है और वो बेटा मन ही मन में यह बैठा लेता है कि अब हमको अपनी माँ का हत्या करना है और पूरी प्लानिंग कर लेता है। और जब रात होता है, पूरा परिवार हंसी खुशी से बातचीत करते हुए खाना खाकर जब सो जाते हैं तो पिता का लाइसेंसी रिवॉल्वर लेकर माँ को गोलियों से भून देता है। चश्मदीद के तौर पे उसकी 10 साल की बहन देखती है तो उसको भी धमकाता है, अगर किसी से कुछ कहोगी तो तुम्हारा भी हश्र यही होगा जो हश्र माँ का हुआ है। और वो बेटी खौफ खा के शौक रह जाती है और एकदम चुप हो जाती है। और अगले दिन होता है, सुबह होती है और वह युवा, वह नाबालिग बेटा एकदम जो है हंसी खुशी, जैसे कि उसके ज़िंदगी में कुछ ऐसा हुआ ही नहीं, नॉर्मल तरीके से जो है उठता है, नहाता है, कपड़े पहनता है, खाना खाता है, गेम खेलता है, दोस्तों से मिलता है, उसका रूटीन चलता रहता है। लगातार कारवां ऐसा चलता रहता है। उसके घर में एक दो दोस्त भी आते हैं, मोबाइल पर गेम खेलते हैं, बहुत सारी बातें करते रहते हैं, हंसते रहते हैं। जब आसपास के लोग आते हैं, पूछते हैं कि बेटा तुम्हारी माँ क्या है, तो उस बेटे का कहना होता है कि माँ दादी के घर गई हैं। कोई आता है तो कहता है कि माँ कहीं बाजार गई हैं, कोई ना कोई कहानी बनाते रहता है।
ऐसे देखते देखते दो दिन बीत जाते हैं। जब उसके पिता वहाँ से फ़ोन करते हैं तो उसकी माँ से बात नहीं हो पाती है, फिर वह परेशान हो जाते हैं। जब वो परेशान हो जाते हैं तो अपने किसी मित्र को उनके घर पे भेजते हैं कि ज़रा घर पे जाओ, पता करो क्योंकि मेरी श्रीमती जी से दो दिन हो गया बात नहीं हुआ। वह घर पे आते हैं, पूछते हैं बेटा तुम्हारी माँ कहाँ है? तो उसका वही जवाब रहता है कि माँ कहीं बाहर गई हैं, अभी आ जाएंगी। यह दो दिन बीत जाता है। अब उनका शव धीरे धीरे स्माइल करने लगता है। फिर बेटे को लगता है कि क्या मेरी कहानी, मेरा पोल कहीं खुल ना जाए। फिर वो क्या करता है, रूम में एयर फ्रेशनर मारता है और पिताजी को फ़ोन करता है कि पिताजी, जो इलेक्ट्रिशियन है आकाश नाम का, जो घर पे आके कभी लाइट वगैरह का छोटा मोटा मदद कर देता था, उसने माँ को गोलियों से भून दिया। यह बात सुन के उसके पिता जो देश की सेवा में कार्यरत हैं, एकदम शौक रह जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। फिर अपने दोस्त को फ़ोन करते हैं। उनका दोस्त जब उनके घर पे पहुंचता है और गेट खोलते हैं तो देखते हैं कि माँ का शव खून से लथपथ है और उनके बगल में पिताजी का लाइसेंसी पिस्टल पड़ा हुआ है। यह देखकर वह परेशान हो जाते हैं, पुलिस को फ़ोन करते हैं और पुलिस जब आती है तो पुलिस भी एकदम हैरान हो जाती है। पुलिस को यह बताया जाता है कि आकाश नाम के एक इलेक्ट्रिशियन ने उसकी माँ का खून किया है। लेकिन जब पुलिस उसकी छोटी बहन, जिसकी उम्र दस साल, जब उससे बातचीत करना शुरू की, वह डरी सहमी। जब वह युवती, जब वह बेटी ने पोल खोला तो पुलिस के भी पैर के नीचे से ज़मीन खिसक गई। जब वो बेटी ने बताया कि माँ का कोई कातिल और नहीं है, माँ का कातिल हमारा भाई ही है और मेरे भाई ने ही माँ की हत्या की है। पुलिस इस बात पर शौक रह जाती है कि दो दिन पूर्व हत्या हुई और वह नाबालिग युवक ऐसे ट्रीट कर रहा है एकदम नॉर्मल तरीके से, जैसे कि वह कितना प्रोफेशनल किलर है। मीडिया के लोग जब उसके पिता से बात करना चाहा तो वह बात करने की स्थिति में नहीं है, वह कुछ बोल नहीं पा रहे हैं और एकदम सदमे में हैं, एकदम गम में डूबे हैं। पहला गम तो यह है कि उनकी पत्नी की हत्या हो गया और दो दूसरे सबसे बड़ी बात है जो इस समाज को शर्मसार करने वाली बात है कि पुत्र नहीं, ये कोई कुपुत्र ही कर सकता है, अपने माँ को ही गोली मार दिया। तो यह घटना कहीं ना कहीं हमारे समाज में तमाम गार्जियन को, आप सब लोगों को, जो पेरेंट्स हैं, जो बच्चे के पिता हैं, माँ हैं, जो बच्चियों के पिता हैं, उन सबके लिए एक सबक भी है कि आप सावधान रहिए। आमतौर पे गार्जियन बच्चों की वह सारी बातें मान लेते हैं, आंख बंद करके, जो बेटा कहता है, जो बेटी कहती है।
और उसके बाद ऐसी आदतें लग जाती हैं और उसके बाद जब एक समय पे, जब एक समय निकल जाता है, जब किसी भी चीज़ की लत लग जाती है, उसके बाद अगर आप चाहते हैं वो लत छुड़वाना तो वो मुश्किल होता है, फिर वह ऐसी ही घटना का अंजाम देता है। तो वह यह 16 साल का नाबालिग युवक, उसकी सारी बातें तो पूरा होती थी और कहीं ना कहीं उसको एक ऐसी हैबिट लग गई कि वह अपनी माँ को ही अपना दुश्मन मान लिया और उनको गोलियों से भून दिया। तो आप सबको यह खबर ज़रूर जाननी चाहिए और समझनी चाहिए और सोचनी भी चाहिए, क्योंकि एक ऐसी घटना आगे ना हो। आप अपने बच्चों के साथ उनकी बातों पे, उनके काम पर, उनके हर एक एक बातों पर, एक एक काम पर और हर चीज़ पर नज़र रखिए, क्योंकि ऐसी घटना और ऐसी चीज़ों का आदत कभी भी किसी को लग सकता है। इस वीडियो को शेयर कीजिए। Gorakhpur एक्सप्रेस न्यूज़ देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।